स्कोरिंग सब्जेक्ट है मैथ और रीजनिंग, तो क्या अपनी प्लानिंग रहनी चाहिए कि अपन मैथ रीजनिंग में पूरे 40 में से 40 नंबर ला सकें?
जी बाकी मैं तो ये मानता हूँ ना आपकी तैयारी मतलब ऐसी होना चाहिए कि मैथ रीजनिंग और हिंदी SSC GD में जो हिंदी आपका आता है, तो इन तीन सब्जेक्ट में ना आप मेरे ख्याल से आउट ऑफ नहीं तो 95% स्कोर कर लें अपना, ठीक है ना।
हाँ।
क्योंकि जीके को पता है आपका जीके किंग मेकर रहता है, जीके में उतना ज़्यादा आप मतलब स्कोर हाई, हाई स्कोर नहीं कर सकते उसमें, ठीक है ना, क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा मेहनत की आपको ज़रूरत पड़ेगी। तो लेकिन ये तीन सब्जेक्ट आपके ऐसे हैं कि इनमें आप ना 95% स्कोर आराम से कर सकते हैं, क्योंकि 95% स्कोर लाने के लिए ना आपको कुछ रूल्स हैं उनको फॉलो करना होगा, ठीक है नहीं। और आपको ऐसे कुछ टॉपिक भी, कुछ मैं बताना चाहूँगा, कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक भी हैं इसमें। जैसे आप मैथ की बात करें, मैथ में मैं मानता हूँ 8 से 10 टॉपिक आपके इंपॉर्टेंट हैं।
हाँ।
आप इन पे प्रैक्टिस करिए, इनमें अपने कॉन्सेप्ट इतने स्ट्रॉन्ग कर लीजिए कि आपको दिक्कत ही ना जाए, ठीक है ना। तो 8-10 टॉपिक के बारे में मतलब जिन पर मैं भी इन पर ज़्यादा फोकस करता था, प्रैक्टिस करो, इन्हें प्रैक्टिस करो। तो उन टॉपिक में आपको बताना चाहूँगा कि आपका परसेंटेज है पहला, प्रॉफिट एंड लॉस है, ठीक है ना, रेशो एंड प्रोपोर्शन है, इसके बाद आपका है टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस है।
हाँ।
मतलब यहाँ से आपके मेरे ख्याल से हो तो एक सब्जेक्ट से दो दो, एक टॉपिक से आपके दो दो क्वेश्चन बन जाए, ऐसा भी होता है कई बार, ठीक है। तो 4 टॉपिक आपके हो गए। इसके अलावा पांचवा है आपका सी I S I है, ठीक है, मेंसो मेंसुरेशन से आपके नहीं, एडवांस मैथ का वेटेज 15 से 20% रहता है, ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आते, तो इतने क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा हैं, ठीक है ना।
एडवांस मैथ इसमें ज़्यादा आता है कि नहीं?
तो आप उसको भी मतलब नकार नहीं सकते। उसमें आप देख लें कि मेंसुरेशन आप कर लें, मेंसुरेशन से आते हैं अच्छे क्वेश्चन, ठीक है नहीं। इसके अलावा आपका जियोमेट्री से एक दो क्वेश्चन यदि आ जाए तो एक आध क्वेश्चन ही है जियोमेट्री से आ, आ जाए आपका, तो वो भी नॉर्मली आपको ज़्यादा एडवांस लेवल की जियोमेट्री नहीं करनी है आपको, ठीक है ना। जैसे सर्कल वगैरह पढ़ना है उसमें तो आ, और इसके अलावा ट्रायंगल वगैरह कर लीजिए, फार्मूला बेस्ड आएंगे उसमें भी, ज़्यादा वो नहीं आने वाले हार्ड क्वेश्चन, ठीक है। तो इन जो, जो मैंने टॉपिक बताया आपको, इन टॉपिक पे ज़्यादा ज़्यादा प्रैक्टिस करिएगा। इनका कोई सा भी क्वेश्चन ऐसा हो कि आपसे मिस ना हो पाए, क्योंकि आप देखो इसको आप कई टीचर से ही प्रैक्टिस कर, मतलब टीचर जो प्रैक्टिस सेट लगवाते हैं वहाँ से कर लीजिए, ठीक है। या फिर मैं सबसे अच्छा बेहतर मानूंगा कि आपने पहले तो इन्हें कंप्लीट कर ही लिया होगा, क्योंकि देखो 2.5-3 महीने में कोई सिलेक्शन ले नहीं सकता है ऐसे, ठीक है ना। जिसकी पहले से तैयारी होगी और वो अब राइट वे में जो अपनी स्ट्रेटजी बना के तैयारी करेगा ना, वही बंदा सिलेक्शन ले पाएगा। यदि कोई चाहे कि यार बिगनर आ जाए और 3 महीने में एग्जाम निकाल दे, तो वो तो समझ लेना एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी होगा, तो इतने कम समय में वो पॉसिबल।